हेलो एवरीवन, आज का हमारा क्वेश्चन है two quantities are in the ratio of three ratio five, if each quantity is decrease by nine then the ratio becomes five ratio nine, find the smallest quantity. तो देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन में आपको क्या करना है। सबसे पहले तो हमारे पास दो क्वांटिटी गिवन है और उनका ratio गिवन है, तो हम मान लेते हैं एक्स क्वांटिटी और दूसरा है हमारे पास वाई क्वांटिटी। ठीक है दोस्तों, तो क्या करा है देखिए थ्री ratio फाइव है और हमें क्या करना है, स्मॉलर क्वांटिटी की वैल्यू निकालनी है। तो हमें फाइंड क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर देखिए हमें फाइंड क्या करना है, स्मॉलर क्वांटिटी कौन सी है इसमें थ्री है, तो हमें थ्री की वैल्यू निकालनी है। तो हम क्या करते हैं, हमें थ्री ए की वैल्यू निकालनी है दोस्तों। ठीक है, हमें थ्री ए की वैल्यू इस क्वेश्चन में निकालनी है। तो सबसे पहले जो गिवन है वो हम करेंगे। तो देखिए यहाँ पर क्या गिवन है, if each quantity is decrease by nine. तो जिस प्रकार क्वेश्चन गिवन है उस प्रकार हमें लिखना है। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, X Y is equal to, देखिए यहाँ पर each quantity is decrease by nine. तो देखिए हम क्या करते हैं थ्री बाई फाइव इस प्रकार यहाँ पर लिखेंगे। ठीक है दोस्तों, और कुछ यहाँ पर वेरिएबल दिखेंगे क्योंकि ये ratio में है, तो हम क्या कंसिडर कर लेते हैं, ये ए है और ये भी ए है। ठीक है दोस्तों, तो ये x कितना है हमारे, x कितना है हमारे पास थ्री ए है और y कितना है हमारे पास फाइव ए है। उसके बाद कह रहा है कि decrease by nine, if each quantity is decrease by nine, तो हम क्या कर देते हैं इसमें से नाइन को माइनस करेंगे ईच क्वान्टिटी में से, और इसको भी नाइन से माइनस करेंगे। ठीक है दोस्तों, थ्री ए में से नाइन माइनस किया और फाइव ए में से नाइन माइनस किया, और उसके बाद क्या कह रहा है कि ये बिकम्स फाइव ratio नाइन, तो ये कितना बनेगा फाइव ratio नाइन, इस प्रकार ये बनेगा, इस क्वेश्चन में हमें दिया गया है। ठीक है दोस्तों, अब क्या करना है आपको, three A minus nine is equal to हमारे पास क्या है फाइव है, five A minus nine is equal to क्या है हमारे पास नाइन है। तो अभी यहाँ पर हमें क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। ठीक है, तो हमें यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, three A minus nine is equal to, देखिए यहाँ से इसे और यहाँ से इसे, फाइव ए माइनस नाइन। तो सबसे पहले हम करेंगे देखिए twenty seven A minus eighty one, twenty five A minus forty five, एक साइड में ए को लाएंगे, देखिए ट्वेंटी सेवन ए माइनस, देखिए ये प्लस यहाँ आकर माइनस हो जाएगा, और देखिए ये माइनस फोर्टी फाइव, तो एटी वन को इधर लाएंगे तो ये हो जाएगा प्लस और माइनस फोर्टी फाइव। तो देखिए कितना हो जाएगा ये two A is equal to, देखिए कितना हो जाएगा, देखिए ये सिक्स और ये यहाँ पर वन कैरी, तो देखिए ये कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स। तो ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी दोस्तों हमारे पास, ए की value thirty six by A, thirty six by two, तो ए की वैल्यू हमारे पास एटीन आ जाएगी। ठीक है दोस्तों, ए की वैल्यू हमारे पास एटीन आ जाएगी, एटीन आ जाएगी। पर हमें फाइंड क्या करना है दोस्तों, हमें थ्री ए फाइंड करना है। तो हम थ्री ए की वैल्यू पुट करेंगे। देखिए थ्री ए की वैल्यू हमें फाइंड करनी है, तो थ्री इंटू ए, ए कितना है हमारे पास एटीन, तो कितना हो जाएगा दोस्तों, देखिए हमें ये फाइंड करना है, तो एटीन इंटू थ्री कितना होता है दोस्तों, फिफ्टी फोर होता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर कितना है दोस्तों हमारा फिफ्टी फोर है। स्मॉलर क्वांटिटी को फाइंड करना था इसलिए हमारा आंसर फिफ्टी फोर आया है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों इस प्रकार के क्वेश्चन में सबसे पहले आपको जो ratio गिवन है उस ratio को लिख लेना है, फिर उसमें से हमें क्या करना था, डिक्रीज़ करना था नाइन, तो हमने नाइन डिक्रीज़ कर लिया और इज इक्वल टू कितना हो जाएगा फाइव बाय नाइन इस प्रकार हो जाएगा। तो हमें क्रॉस मल्टीप्लाई करके सॉल्व कर लेना है, ए की वैल्यू निकाल लेना है, ए की वैल्यू थ्री ए में पुट कर लेना है और हमारा आंसर निकालना है। इस क्वेश्चन में हमारा आंसर आया था दोस्तों फिफ्टी फोर। तो दोस्तों इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए आप हमारे channel S D S learning centre को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।